Hello everyone, Good morning, कैसे आप लोग, उम्मीद है सब लोग मजे में होंगे, सबसे पहले तो आप सब को रख समंदन की बहुत बहुत सूप करना है, अच्छे से तयोहार कंप्लीट हो गये, सावन समाप्त हो गया, अब लग जाओ तो यारी में दुबारा से, ठीक है, ये नया मैं जो स्टा आएगा, नए वाले एक्ट आने, तो हम उन नए वाले एक्ट को जो नए एक्ट है, BNS, BNS, BNS से, तीनों एक्ट को प्रोपर कवर करते चलेंगे, ताकि आपका कोई भी क्यूप्टिन न चुटे, अब इतना डिटेल में तो नहीं होगा कि आपके मेंस की आंसर लिखवाए जाएं, case scroll लिखवाए जाएं, लेकिन important case भी करेंगे, concept पूरी तरह से clear करेंगे, इस तरह से करेंगे ताकि आप bare act उठाओ, और ये class read करो, 15-20 minutes की daily class होगी एक class, और recorded class ही होगी अभी कुछ दिन, फिर बाद में live कर देंगे, अगर देखते हैं, जैसे भी रहेगा, ठीक है, अगर आपने सिरी bare act और class कर दी, तो pre के question नहीं बचने वाला कोई भी, अराम से cover कर लोगी, चलिए शुरात करते हैं, बिना time waste की, बिल्कुल studying से कर रहे हैं, कौन सा, BNS, भारते नियाय सहीता, मतलब IPC, जो पुराना IPC था हमारा, अब उसकी जहें कौन सा आगे, भारते नि जा रहा है, राजयस्वा में, दोनों house में पारित होने के बाद, तीसरा point क्या बनता है, president, president के signature हो गए, तो वो क्या बन जाता है, हमारा नया act बन जाता है, एक विधी बन जाता है, पहले वो bill होता है, normal, bill जो present के, ड्राप्ठ है, दोनों houses में पास हो जाता है, फिर उसके ब बना था, 25th, December, 20th, enforce का बो रहा है, enforce हो रहा है, 1st July, 2024 को, कब enforce हो है, 1st July, 2024, 2024 को ये enforce हो है, अब बात या आती है, कि ठीक है, ये लागू कहां कहां हो है, पूरे इंडिया में है क्या, yes, कोई बताना चाहेगा, ये जो act बन रहे है, ये सब पूरे इंडिया में लागू हो रह है, जो जम्मु कस्मीर का मुद्धा पहले था, कि जम्मु कस्मीर इंडिया का पार्ट है की नहीं है, पहले नहीं था, तो इसलिए इंडिया वहाँ पर लागू नहीं होते थे, सारे act, तो फिर बात में अगर उसकी बात बगरे, क्योंकि ये question महां से भी बन सकता है, लो का म लाग होना, कब से स्टार्ट हुआ था, वो वाली डेट, कौन सी है, 31st October 2019, 31st October 2019 से, पुराने वाले सभी act, कहां पर लाग होगे थे, जम्मु कस्मीर पर, अब इस act की बात करते है, इस act में और क्या क्या आ सकता है, सभी चीजे, हर point देखेंगे, इसमें total section कितने है, कितने है 358, और chapter कितने है, 20, question यहां से भी मनता है, section कितने है, पहले कितने थे, 511, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, चलो ठीक है, दूसरा point, इसका object क्या है, अगर आप बेरेट खोलेंगे, जहां section 1 है, उस से थोड़ा सा उप लिखाओ, the object of the set, कितना है, क्या है, consolidation or amend, consolidate or amend करना की इसको, विदी को, अब आगे बढ़ते हैं, बिना बात के हैं, जरुदर की बातों पर time based ना करते हैं, सिर्फ वो question करेंगे, जो exam में आने वाले, जो बेकार चीज़ेंगे, उनको छोड़ते चलेंगे, चलिए, आगे बढ़ते है, next, section 1 क्या बात करें, इसका नाम क्या होगा नाम क्या है, BNS, कौन सा, 2023, then, ये enforcement कब होगा, subclose 2, section 1 का subclose 2 क्या बात करें, enforcement, क्या दिया है देर, वहाँ पर bear act में आपको मिलेगा, ये enforcement ताब होगा, जब center government इसको notify करेंगी, official gadget में, तो notify कर दिया है, center government ने, कब, 1st July, 24, और ये pre का question अलग से बन जाता है, then, आगे subclose 3 और 4 दोने जार रखना, ये उन अपरादों की बात कर रहा है, जो within India किये गए है, India के अंदर किये अपराद कैसे चलेंगे, इस सही तक है according, then, इंडिया के बाहर किये अपराद, कौन से अपराद, जिनका trial इंडिया में चलना है, इस विदी के दुआरा, वो सब कहा दि कि इसने, इंडियान सिटीजन ने, वो कैसे गवर्ण होंगे, BNS के थुरू, हमने के ठीक है साब, दूसरी बात, कोई ऐसा, क्या है, एरक्राप्ट है, या शीप है, कोई, जलियान है, या वयूयान है, कुछ भी, जिस पर कोई अपराद किया जाते है, लेकिन वो क्या है, द तो हम क्या कहेंगे, यह इंडियान शीप है, अगर इसके उपर जंडा लगा है, पाकिस्तान का, तो हम क्या मानने, कि पाकिस्तान का जाते है, वही बात है, यह कह रहा है, अगर इसके उपर इंडिया का जंडा है, यह मैं समझा रहा हूँ, आपको समझाने के लिए, तो यह इंडिया में रिस्टेड है जो इंडिया में रिस्टेड जल्यान है या फिर एर कराफ्ट है कोई उस पर यदि कोई भी अपरादr게요 गते हैं वह कैसा ट्रायल होगा बिंश क्यों ठीक है यह मानने जाब आप राध काहा हो जबिन अब सब के बात करता साइब की साइबर का कई माल्या में कोई बैठा है यहां कर ना बैठा है को यहां से कोई ऐसे कोई साथ की चेडगान िकर रहा है क्या ऐक सबसक्राइब दे रहा है बेज रहा है इमेल कर रहा है जो भी चीज़ कर रहा है अगर कोई भी बाहर कहीं पर भी बैठ कोई cybercrime करता है किसी ऐसे system पे जो कि इंडिया में situated है कोई ऐसा computer जो कि इंडिया में situated है तो वो government कैसे होगा BNS के थुरू के लिए रहा है तक वो चीज़े भी क्या होंगी इंडिया के थुरू चलेगी इंडिया में अपराद किया गया है यह तीन फिर इंडिया में आते हैं कौन सा पराद है या फिरे परात ग्रहमी डिया का इसे computer इंडिया आइ से computer को driving चुट्रू और यह से विंगी सबकुलों सी सबकुलों सीक है इतना सेSQL इस सहीता में जो भी लिखा डिजन मेंटर, जो Air Force है, Army है, भारती सना के अधिकारी है, या पिर कौन से होगी, Indian Government के अधिकारी है, उनका अगर Direction वाला मामला है, मुटनी वाला मामला है, तो उस पर यह लो लागूनी को, उनकी अपने लो है, अपने इसाफ से चलेगे, ठीक आ अच्छा, ठीको तीनो एक्ट में जो Simple Act किया है, वो BNS है, जो आसान बना है, जो पहले से ज्यादा Easy कर दिया है, वो सिरी BNS है, बाकी CRPC ठीक है, Evidence Act को बहुत ज्यादा Completed कर दिया गया है, लेकिन समझने प्रोब्लम हैगी थोड़ी सी, लेकिन यह सब से Simple यह के, इस Section भी कम हो गया होंगे, अब आगे बढ़ते है, सब क्लोज टू, Section 2, Section 2 बात करता है, डेफिरेशन क्लोज की, यादे जब बिहार APO का हमने बैस सुरू किया था, 2000, 2000 में, फरवरी 2000 में, बिल्कुल ऐसे इसको प्रोपर लेके चलेंगे, वह टार्गेट करेंगे, जितने भी APO आ रह फिर नोट्स बनाने, ऐसे नहीं, कलाज चल रही है, नोट्स बना रहे हैं, रोक रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, पहले पुरी कलास एक बर देख लो, अराम से, बिल्कुल सांत मन से, बिना बैरेट के, अपने आप याद हो जाएगा, जब नोट्स बनाओगे, आपको सब आप याद हो जाएगा, अब definition close थोड़े से complicated केयों में, उनको simple बनाने कोज करते हैं, और complete करते हैं, चलिए, section 2, section 2 का sub close 1 क्या कहता है, act, act का मतलब क्या तो कोई कारिय है, कोई भी कारिय है, दिखो, मैं खाली बैठा हूँ, मैंने कुछ कारिय नहीं किया, मैं कुछ करूँगा तो वो कारिय होगा, अब ठीक है, act आगया, omission का मतलब क्या होता है, कोई भी ऐसा कारिय है, जो मुझे करना था, मैं नहीं कर रहा, किसी कारिय को करना act है, किसी कारिय को ना करना, omission है, उसको लोब कर देने, इसे बोलते हैं, लोब, हिंदी वालों के लिए, इसे बोलते है, कारिय है, ठीक है, कुछ याद नहीं करना, ये वाली आद करना है, 25 वाली बस, ठीक है, 25 याद करना, ये पूछे का, इसे जाद कुछ नहीं पूछने वाल, दन आगे बढ़ते है, उसके बाद था एनिमल, अनिमल मुवी सब ने देखी थी, कौन थे, लेड करेक्टर कौन थ दो बंदे थे, तो दो में ही आगे, क्या एनिमल, अनिमल में कितनी बंदे है, दो बंदे है, चले दर, चाइल्ड, अनके बच्चे होए, एक बच्चा, चाइल्द तीन, बच्चा अब धृते हम दो हमारा एक, डो के बगा तीस्रा क्onen है, मान लोग ने बोला, बज डो अगर आपने देखा होगा, चाइल्ड की डेफिनेसें, अब क्लोष 3 में, यह कहा रहा है, चाइल्ड कॉन सा है, एज अगे तीन येर्स, जो कितना साल है, अठारा साल से कमका, बच्चा क्या होगा, बच्चा क्या लाएगा, अब नेका ठीक है, अब बच्चा तो है बच्चे एक होगा फीमेल, और और त्रंजेंडर, अब ट्रंजेंडर कीबात है, जाहन से सुनना, क्या-क्या, अतीन तरे के जडडर होगा इंदिया में, कौन-कोन से है, मेल, फीमेल, एन्ड ट्रंजेंडर, दो लोग के साध ही, तीस रा बच्या ओ तीसरे बच्चे के बारे नैं, d कुण से होता है किसी भी उमर का पुरूष doesn't matter उसकी एज क्या है मेल कहा दिया क्या है मैन की डेफिनेशन उननीच में है फीमेल की डेफिनेशन कहा है वुमेन की मेंज कितनी 35 में वुमेन 35 में ठीक है दिखो आदमी क्या करते है क्या के एक युद बीचिन ने ड्सक्राइब की बढ़ते हैं यह आगे मैल यह रहें ठीक आप बात है ट्रांजेंड्र में इसलिए डीटेल में जा रहूँ क्योंकि यह पहले IPC में नहीं था पहले किसी एक्ट में नहीं था में 2014 में एक एकटा एक जजमेंटाई था कौन सा है नालसा वर्सिज यूनियन उप इंडिया 2014 सुप्रीम कोट वॉल्यूम टू पेज नंबर छोड़ो चलिए इस केस में क्या गया था कि देखो जैसे मेल और फिमेल को राइट देगे ऐसा है ट्रांजेंडर को भी राइट होने चाहिए कौन कौन से राइट रिजिवेशन का राइट हर चीज का राइट सारे राइट यहां पर देते बस यह याद रखना अगर ट्रांजेंडर के राइट की बात आती है सबसे पहले जिपने कोन सा है नालता ठीक है 2014 इसी केस की वेज़ से यहां तक हो गया फिर आती है कोट आप ते यह किस की कर रहे हो जज की आई पी होगी कहा बेटो के कोट में बैठो की 25 में कोट अब कोट में बैठने वाला बंदा कैसे काम करेगा किसी के इन्फूएंस बढ़ काम करेगा या किसी के दबाव में काम करेगा, या गिल्टी माइंड से काम करेगा, मेंसरी ऐसा नहीं करेगा, उसके काम कैसा होना चाहिए, उसके सारे काम गुड़ फेथ में होने चाहिए, कैसे होने चाहिए, गुड़ फेथ में, गुड़ फेथ में, कौर्ट में बैठने वाले वैक्त यहां तक समझ में आया कि नहीं आया जल्दी से बताईए फिर आगे बढ़ते हैं अभी बॉर्ड थोड़ा जीब सा लग रहा होगा मैं इसको थोड़ी जगह बनाएं तो यहां पर ताकि आपको थोड़ा सा इजी देखें फिर कोट में बैठने वाले हरवक्ते काम कैसा होना चाहिए गुड़फेथ में अब गुडफेथ कहा दियागा है तो बेरेक्ट में आप देखोगे आपको दो वर्ड मिलेंगे वहाँ पर क्या बोल रख़्ा है due care and attention good faith में किया गया कार यह सिर्फ तब का जाता जब वो due care और attention से किया गया हो तो इसका मतलब क्या good faith के लिए आगे बढ़ते हैं then यह complete हो गया हमारा चलिए score up कर दें फिर आता है person अब एनिमल थे दो बच्चे एक बच्चा हुआ यह जेंडर हम देख लें फिर यह सारे क्या कहलें person अब कहरें person में सिर्फ यहीं आये हैं क्या देखो यह तो होगे body of individual कोई एक person हमने का ठीक है इसमें दूसरा है company कोई company उसको भी हम as a person मानेंगे मतलब उसके खिलाब भी case कर स इस company को पर धोका दड़ी का आरोप है वो company association कोई group हो गया निखाय हो गया person के अंदर तीन लोग आते है company association और body of the individual यह चीजे क्याते है प्रीम आते है which one of the following is not a part of the person intersection provide intersection two sub-close 26 तीन यह देदिया चोथा कुछ और देदेगा partnership देदिया यह कुछ और देदिया देदिया आप आपको कुछ भी देदिया तो देखने ना भाई यह तीन है तो ठीक है नहीं है तो चोथा वो गलत हुग answer चलिए आगे बढ़ते है यह फिर फॉर्थ पॉइंट में यह तो कोई चोथा पॉइंट मिलेगा अलग से उस पर लगा देने गलत है अगर which one of the which one is not the part पूछता है अगर पूछता है which one of the part चोथा option मिलेगा अलोबदा बहु अलोबदा बहु अलोबदा बहु आँसर खता है अब person आगे अपने का public क्या होती है 26 में person person थोड़े से ज्यादा होगे तो वह क्या बनगे public बनगे person थे तीन है ना एक थोड़े ही अकेला single person थेन होगे तो हमने ब पढ़ना आप बिना बात की चीज़े नहीं पढ़नी public servant public servant 28 में है सिर्फ ऐसी बता इस क्यों आप क्यों सारे point पढ़ने all points plus case इसके case लोग पूछे जाएगे ध्यान दखना ठीक है आगे बढ़ते है डिस ओनेश्टी का मतलब क्या है डिस ओनेश्टी मतलब क्या होता है कपठपूर्वक डिस ओनेश्टी का मतलब दो चीजिशों से बनता है क्या मैं इसको उपर का रफ्के देओ ता कि आपको को easily समझ में आ जाए नहीं तो उपर आप बोलों कि सर उपर अजीब अजीब लग रहा है निचे का याद कैसे करें चलिए ध्यान देना ताकि आपको चीजे इजीनी कि लियर हो जाएगे यह रहने देत ऋम जिसेन नोट करना कर लेना श्कीन सोक sizi ले ले लना और हम गाइस टॉपिक मतलब I am not entitled to get that profit, मैं वो गेन प्राप्त करने का अधिकारी नहीं था, किसी और को मिलना था, मुझे मिल रहा है, गलत तरीके से, तो क्या है wrongful gain, गलत तरीके से मैंने क्या क्या कोई benefit प्राप्त कर लिया, और wrongful loss, किसी व्यक्ति को नुक्सान नहीं या मुझे कोई नुक्सान न यह 5 second note मिला है, अब यह मुझे पता है, रमेश को देना है, किसी ने मुझे दे रमेश को नोट दे देना, मैंने अपनी jam में डाल लिया, मैं उसका हगदार नहीं था, लेकिन मैंने अपनी jam में डाला तो मैं क्या हो गया, entitled हो उसके लिए, यह मुझे profit हुआ, gain हुआ लेकिन कैसा, गलत तरी के सा, wrongful gain, और जिस व्यक्ति को मिलना था, उसे मैंने नहीं दिया, तो वो तो हगदार था न, उस profit को, उस gain का हगदार नहीं था, sorry, उस loss का हगदार नहीं था, जो loss उसको कहुँचा है, किस से, मेरे कारिये के वेस है, तो उसे क्या मिला है, wrongful loss, और यह दोन इंटेंशन, मेरी इंटेंशन कैसी थी, जैसे चोरी कमाम ला गया, extortion आ गया, ठीक है, robbery आ गया, loot आ ठीक है, क्रीम ने bishop टेस्ट आ गया, यह सारी चीजे आ गई, यह सब डिस ओनेशनी इंटेंशन से ही कह जाते है, जैसे रिष्टी है, ठीक है, रिष्टी मतला मिस्चीव, मिस्चीव में क्या होता है, एक पैन था, किसी का मैंने तोड़ दिया, मेरा कोई फायदे नहीं है, दूसरे को नुकसान हुआ है, तो वहाँ पर सिर्फ यह हो रहा है, यह नहीं हुआ है, रिष्टी में करने वाले है, अभी आप देखोगे, तो रिष्टी में आपको क्या म क्या हो रहा है, तो इसलिए नहीं बोला, तो यह छोटे चोटे वाईडन, इसलिए बताएगए है, क्योंकि अगर आप केस लड़ रहे हो, नोर्मल सा केस है, तो वहाँ पर डिष्टी इंटेंसें दे रखा है चोरी के लिए, चलो ठीक है, लेकिन जिस कारे के लिए आपको क्लाइंट को लाइबल बनाएगे चोरी के लिए बनाएगे लेकिन वहाँ पर किसी वैक्त को लोस ही नहीं हो रहा है आपको प्रोफिट हो रहा है दूसरे को लोस नहीं हो रहा है किसी भी तरह से या फिर किसी को लोस आ आपको प्रोफिट हो ही नहीं रहा है किसी भी तरह से त और दोनों कारी मिले के क्या मनेंगे 28 यह याद करने का थोड़ा सा मेरा कंसेप्ट है जो आपको बहुत जादा काम आने वाला है अगर आप का दिमा क्लास में रहेगा तो ठीक है काई जागे बढ़ते हैं फिर आता है फ्रोडुलेंटली फ्रोडुलेंटली के लिए सिर्फ इ ऐक हो गया हमारा स्पेसल्लोग लोकल लोका मतलब गयाता है पर्टिकुलर एरेख के लिए इसपेसल लोग बनाएग जो बनाएगए तगेंगे घ्रीख के लिए सबजेक्ट के लिए है जैसे के लिए बनाया गया है जो बच्चों प्रजों Source हो हो रहु हृ उनके लिए पर् Land Revenue Code हो गया हमारा, Municipalty Act हो गया, Urban Development Act हो गया हमारा, वो सारी चीजी क्या है? Particle Area के लिए तो उसे बोलते है local लो, special लो किसी special परपस के लिए या special subject के लिए बनाए गया, इनकी definition कहा है? 18 and 38, याद रहेगा? हाँ जी याद रहेगा, फिर आते इंजिरी की बात, इंजिरी अगर आपने बढ़ा है, शती, शती कितने तरह की हो सकती है IPC में, most important question है, मेंस में भी आता है, प्री में भी आता है, और दूसरी बात, इंट्रिव्यू में आप भी कोई हसी में आपसे पू इंजिरी की, इंजिरी चार तरह की है, पहली बात ध्यांद दना क्या क्या? आपका प्रोपरेटी आपकी सम्पत्य को नुकसान पोचाए जा सकता है आपकी रेपोटेशन को नुकसान पोचाए जा सकता है दाष्टाने वर्षी दास्तानी के इसने का था था ठीक है बोड़ी को मुर्डर रेप सारे बोड़ी वाले ओफेंस है ना फिर इंजरी के साथ साथ एक सेक्शन और देखना फिप्टीन इल्लिगल इल्लिगल मतलब क्या होगा इस फिदि दुवारा किसेंने विदि दुवारा प्रोबिड़ी दुवारा परोड़ी करने है और फिर जो लीगल ही नहीं है है ना लीगल नहीं कोई कारे हो सब लीगल है कुछ याद नहीं रखना सेक्षिन याद रखना अब हमने कोसिस की है आई पीसी का बेसिक जो डेफिनेशन को लोजे ओल्मोस्ट कवर कर दिया है दो तिन डेफिनेशन बच्चे वोकल कवर कर लेगे ठीक है चीजे किलेर हुई सबको चलिए गाज अब ये चीजे आपको किलेर होगे इनको देखना रिवाइज करना चीजे 20 मिंट की वीड़ो बनेगे 22-23 मिंट की आराम से आपका कमसम वनवी का काम है जो आपके एक दिन में रिवाइज हो जाएगा जो कलासे कर चुके है उन्हें तो रिवाइज मिल जाएगा जिन्होंने नहीं कि एक लासे जो किसी मैंच में नहीं हमारे या किसी के भी वह एक बार बैरेक्ट खोलना और इसको देखना आराम से एक बार सुनना एक बार फिर इसको बेरेक्ट के साथ पढ़ना ठीक है चीजे आपकी इससे याद हो जाएगे कल नेक्ट कलास करेंगे इससे आगे बढ़ेंगे फिर आइस्ता इस्ता करेंगे एक टोपिक करके यह मानू इरादा हमारे यह है किन तारीक होगी है बीस तारीक है ना 20 20 सितंबर तक पूरा IPC मतले BNS कंप्लीट करेंगे इसमें ठीक है अगर राइस्तान वाले एक्ट करने है तो आप कमेंट करके बता देना शूरू कर देगे ठीक है और एविडेंस एक डिटेल में साम को चल रहा है रात को नो बजे नो से दस चल रहा है आराम से दो तीन महीन जितने भी लगेंगे हर मेंस का अंसर हर केसलो केसलो की डिटेल नए केस पूराने केस सब कुछ उसमें कवर चल रहा है कोई जोइन करना चाहता है कर सकता है मोबाइल नंबर आपके पास है थमनेल में दिख जाएग आपको 8439535250 उस बैंच की एविडेंस एक कैसे बता रहे कमप्रीटिस में लगे छे में लगे दस में लगे डसन में लगे लेगिन पूरा डिटेल में होगा बाकी इसको रिवाइज करके ना तयार करके ना कल इस सा आगे बढ़ेंगे ओके रिवेर्ण and all the best see you again